क्या रहने रहने दूँ? अभी तो बाकी है। अभी तो गर्ल्स की कितनी बाकी है? एक बाकी है। और बॉयज़ की? दो बाकी हैं।
श्री राम स्पोर्ट्स एकेडमी की तरफ से मेरे सभी भाइयों को राम राम। तो जैसे आप सभी को पता है, अपना 1600 मीटर hardwork चैलेंज का सत्रहवां दिन स्टार्ट हो चुका है।
ज्वाइन करो।
तो मैं पहले तो दिल से धन्यवाद करता हूँ कि आप मुझसे इतने क्वेश्चन करते हो, इतने कमेंट्स करते हो, और मैं सभी का आपका रिप्लाई करता हूँ, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करने के लिए आपका मैं दिल से धन्यवाद करता हूँ। तो आज जो मैं जानकारी देने वाला हूँ आपको 1600 मीटर का एक ऐसा workout जिससे कि आप अपनी टाइमिंग कम कर सकते हो, क्योंकि सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं कि सर हमारे पास टाइम नहीं है, हम लॉन्ग रनिंग कर नहीं पा रहे हैं, हमारी स्पीड नहीं आ रही है, तो हम क्या करें, ऐसा क्या करें जिससे कि हमारी जो टाइमिंग है 1600 मीटर की वो कम हो। तो जो मैंने आज workout कराया आप उसको follow कर सकते हो, और आप अगर अच्छा करते हो तो आपकी टाइमिंग ज़रूर कम होगी, ये मैं 100% दावे के साथ बोल सकता हूँ। तो जैसे मैं आपसे हर वीडियो में बोलता हूँ, आज 17 दिन हो चुके हैं, तो मैं आज आपको फिर से यही बोलूँगा कि आप जब भी ग्राउंड जाते हो अच्छे से वार्म ज़रूर किया करो, क्योंकि मैं सबसे पहले अच्छे से वार्म कराता हूँ जिससे कि बच्चे पूरा वर्क करते हैं, इंजरी से फ्री रहते हैं।
करो थोड़ी करिए एक बार और।
और आप देख सकते हो कि बच्चे डेली बढ़ते हैं, कम नहीं होते कि किसी दिन ऐसा हो कि बच्चे कम हो रहे हैं।
ठीक है सेट रेस्ट बराबर है। विसल दूँगा मैं। कम से कम आ,
तो आप देख सकते हो, कमेंट्स कर सकते हो किसी भी workout के लिए।
हाँ हाँ वहाँ से स्टार्ट करनी है।
तो आज जो हमने किया वो किया 200 मीटर।
चलो जाओ।
अब मैं आपको बता देता हूँ, 200 मीटर लड़कियों ने की 10 और लड़कों ने की 12।
विसल दूँगा मैं।
तो टोटल मिला के लड़कियों का हो गया 2 किलोमीटर workout और लड़कों ने की 2400 मीटर। अब इसको मैं बता देता हूँ कि आपको करना कैसे है।
चलो चलो चलो।
आप 200 मीटर मार्क लगा लेना, 400 मीटर के ग्राउंड पे जाते हो तो 200 मीटर 200 मीटर आपको रनिंग करनी है, स्प्रिंट लगानी है, आपको इसमें स्प्रिंट लगानी है, तेज़ भागना है। तो 200 मीटर जब आप भागोगे तो शुरू के जो रेपिटेशन है, मतलब कि एक भागोगे तो उसके बाद जो दूसरा भागोगे उसमें डेढ़ मिनट का रेस्ट करना है।
कृष्णा चल खुशे।
तो ऐसे डेढ़ डेढ़ मिनट के रेस्ट पे आपको लड़कियों, अगर मेरी कोई बहन है तो वो 10 कर सकती है, मतलब कि डेढ़ मिनट के रेस्ट पे 5 करने हैं, स्टार्टिंग में 5 करने हैं, फिर जब 5 ख़त्म हो जाते हैं तो वो 6 मिनट रेस्ट करे, उसके बाद 5 फिर से लगाए, 200 मीटर भागे, डेढ़ मिनट रेस्ट करे, फिर 200 मीटर भागे, तो ऐसे 5-5 के 2 सेट बना लेने हैं।
चल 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 सोनिका चल। चला चल। चल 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 कृष्णा। एक रुको वहीं पे।
मेरा कोई भाई है तो 600 मीटर, 200 मीटर के 6 रेपिटेशन उसको करने हैं, उसमें डेढ़ मिनट का रेस्ट करना है, 6 के बाद उसको 6 मिनट रेस्ट करना है, 6 से 8 मिनट, उसके बाद फिर से 6 रेपिटेशन उसको भागना है, 6 टाइम भागना है।
चल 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 चल। खूब खोल के चल स्लो स्लो कर जाए।
उसकी टाइमिंग आपकी होनी चाहिए, लड़कों की होनी चाहिए थर्टी फोर से 35, अगर किसी पे नहीं लगती है तो ऊपर भी कर सकता है, लेकिन workout को पूरा करना है। और अगर कोई गर्ल्स कर रही है तो वो 45 से 50 तक जा सकती है। देखो तभी स्पीड आएगी। अगर कोई मेरा भाई या बहन सोचता है कि स्पीड ऐसे ही आ जाती है कि workout करने से स्लो स्लो, कभी भी स्पीड ऐसी नहीं आती है, किसी की बातों में मत आना, क्योंकि कोई भी exercise ऐसी नहीं बनी है कि आपको वो तेज़ भगा दे।
चल चल चल। फोर्टी
ये आपके जो वार्म अप exercise होती हैं ये आपको इंजरी से फ्री रखती हैं, लेकिन आप अगर मैं आप बात करूँ स्पीड की तो स्पीड से आपको भागना पड़ेगा, क्योंकि सिंपल सी बात है, अगर आपको कहीं पे जाना है तो आपको उस रास्ते से जाना पड़ेगा।
फिफ्टी फिफ्टी फाइव
आप ऐसे नहीं कि सोच लिया तो आप वहाँ पे पहुँच जाओगे, आपको वो स्पीड में workout करना पड़ेगा। आप हालत देख सकते हो बच्चों की कि कैसी हो चुकी है।
और देख बात पर मार के बैठा।
तो देखो अभी टाइमिंग कम है, आप सभी को पता है टाइमिंग कम है, तो उसके लिए एफर्ट आपको लगाना पड़ेगा। हर 200 मीटर के मैंने आपको वीडियो दिखाई है, टाइमिंग भी बताया है, वो 200 मीटर का workout का पूरा वीडियो मैंने आपको दिखाया है। तो आप भी ऐसे स्पीड के साथ workout करना, तभी आपकी जो स्पीड है वो आएगी, तभी आपकी टाइमिंग कम होगी। मानता हूँ कि आपको पेन है, सभी को है, यहाँ पे जितने भी बच्चे भाग रहे हैं, देखो सबसे पहले तो आपको माइंड से स्ट्रांग होना है। अगर आपका माइंड स्ट्रांग है तो आप तभी किसी भी फील्ड के अंदर सक्सेस हो सकते हो। आप अगर आपने पढ़ा है तो लाइब्रेरी में जाके पढ़ा है, सारी चीज़ें को, सारी जो चीज़ें हैं उनको अवॉइड करके पढ़ा है। तो आप ऐसे मत सोचो कि फ़िज़िकल एक आसान तरीका है जिसको आप ऐसे ही कर लोगे, क्योंकि इसको आसानी से नहीं कर सकते आप। मैं बोलता हूँ कि क्वेश्चन आसानी से याद कर सकते हो, लेकिन फ़िज़िकल की तैयारी आसानी से नहीं होती। और ये गलतफहमी होती है कि जो कुछ कमेंट्स होते हैं कि आपका एक महीने में या पंद्रह दिन में साढ़े छः मिनट में रेस आ जाएगी, छः मिनट में आ जाएगी, वो ऐसा होता है कि किसी में जेनेटिक जिन्स होती हैं कि जिसमें थोड़ी सी स्पीड होती है, बच्चा जो कोई स्पोर्ट्स से जुड़ा होता है तो सौ में से दो चार बंदे ऐसे होते हैं जिनकी आ जाती है, लेकिन हर किसी को ऐसा नहीं होता, हर किसी के साथ उनको एफर्ट करना ही पड़ता है।
चल चल चल। चल मोटी भाग जल्दी। चल चल चल।
तो मैं आपसे यही बोलूँगा, अभी भी आपके पास टाइम एक मंथ है, तो मेरे भाई और बहन आप जा सकते हो ग्राउंड पे।
चलो चलो लास्ट है स्लो ना होनी चाहिए आचल।
मैंने फर्स्ट डे से वीडियो बनाई हुई है workout की कि आपको कैसे करना है, longjump कैसे करनी है और आपकी highjump कैसे करनी है, तो उस चीज़ को आप follow कर सकते हो।
कोमल सोनिका कृष्णा। चलो लास्ट है।
मैंने हर दिन एक नया workout आपको बताया कि आप कैसे स्पीड के साथ रन कर सकते हो।
दीपक चल बहुत अच्छे। चल चल खुशी पूरी कर दिया लास्ट है।
और अगर आपकी साँसें फूल जाती हैं, क्योंकि मेरे पास सबसे ज़्यादा कमेंट्स यही आते हैं कि सर हम पे दो राउंड होते नहीं हैं, हम जल्दी थक जाते हैं, हमारी सांस फूल जाती है।
दस है लास्ट है दस भी है।
तो देखो आपको रनिंग करनी पड़ेगी, ऐसी कोई भी दवाई नहीं बनी जिसकी वजह से आप सोच लो कि आ, मैं ऐसे ही दस दिन या पंद्रह दिन कर लूँ तो मैं स्पीड के साथ रनिंग कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं बना।
कोमल चल चल लास्ट है चल थोड़ी सी बाकी है।
अगर ऐसी बात होती तो स्पोर्ट्स पर्सन को इतना टाइम हो जाता है करते करते, तो ऐसी बातों में मत आया करो या मत आना। मैं आपसे यही बोलूँगा, आप देख सकते हो सभी की हालत ख़राब है। तो मैं बस आपसे ये बोलना चाहता हूँ कि workout को follow और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना।